Subscribe कीजिए Savvy Share Academy को और प्रेस कीजिए bell icon for more updates.
दोस्तों, मैंने जैसे कि लास्ट फ्राइडे को ही कहा था कि जिस तरह से मैं रशिया और यूक्रेन का ये वॉर का विषय देख रहा हूँ, कोई उसमें सही आसार नज़र नहीं आ रहे हैं। यही वाक्य मैंने लास्ट ऑडियो में कहा था, जिसके कारण ये हो सकता है कि मार्केट पाँच चार सौ से पाँच सौ पॉइंट नीचे गिरेगा। और आज देखिए दोस्तों, काफ़ी हद तक मार्केट नेगेटिव हुआ, जिसे आपने देखा ही कि आज Sensex fifty two thousand eight hundred forty two, one thousand four hundred ninety one point down, Nifty fifty fifteen thousand eight hundred sixty three, three eighty two point down. दोस्तों, अब आपको अपने आप को ये मानकर चलना है कि सामने जो आंधी तूफान आ रही है वो अभी थोड़ा समय कायम ही रहेगा दोस्तों। हाँ, ये आपको अब मानसिकता बनाना होगा। कभी-कभी जैसे कोई और ये आंधी तूफान हमेशा के लिए नहीं होते हैं, ग्रहण जैसा चीज़ हमेशा के लिए नहीं होता। ये इसी तरह से मार्केट में ये आंधी तूफान आया है, एक तरह से ग्रहण ही लगा हुआ है। तो इस दौरान मार्केट अभी नेगेटिव ट्रेंड ही रहेगा दोस्तों, और आपको ये मानसिकता बनाकर ही चलना होगा। अब क्या है दोस्तों, ये खास रूप से ये युद्ध वाली बात अगर नहीं होती तो मार्केट आज कहाँ से कहाँ पहुँच गया होता, क्योंकि और कोई बात ही नहीं। लेकिन अब ये युद्ध का विषय ऐसा जटिलता रूप धारण रखा है कि यहाँ पर बीच-बीच में ये कहा जाता है कि वो सिटी में सीज़ फायर कर दिया, इस सिटी में सीज़ फायर हुआ है, तो लोगों को कुछ आसार नज़र आते हैं कि भाई चलो अब मार्केट सही हो जाएगा। लेकिन वास्तविकता ये नहीं है, क्योंकि वहाँ पर भी सीज़ फायर के नाम पे भी काफ़ी मैनिपुलेशन चल रहा है। तो मैं आपसे यही कहूँगा दोस्तों कि अभी आपकी मानसिकता ये बनाकर चलना होगा कि ये गिरावट लगभग कायम सा ही रहेगा दोस्तों। मुझे ये कहते हुए बड़ा मतलब कहीं ना कहीं बुरा लग रहा है, लेकिन वास्तविकता के साथ ही हमें चलना होगा। ये गिरावट अब जैसे आज आपने देखा डेढ़ हज़ार पॉइंट के आसपास डाउन रहा, आपने देखा आज मार्केट 1800 टू 1900 की तरफ भी डाउन चला गया था Sensex, फिर थोड़ी खरीदी हुई, फिर बात हुआ। अभी दोस्तों ये है कि मार्केट अगर ज़रा ऊपर भी होता है ना, तो वहाँ पर तुरंत बिकवाली का विषय बन जाएगा, ऐसा आसार नज़र आ रहे हैं। लेकिन ये है दोस्तों कि जैसे आज डेढ़ हज़ार पॉइंट गिरा, अब हो सकता है कल गिरे तो 300 से 500 पॉइंट के आसपास Sensex गिरे। इस तरह का बात विषय अभी हमें अपनी सोच को इस तरह से ही बनाकर चलना होगा।
आप देख रहे हैं दोस्तों कि ऑयल का प्राइस पिछले तेरह साल में सबसे ज़्यादा बढ़ा है आज। जो पिछले तेरह साल में जितना नहीं बढ़ा वो आज की तारीख में आज रिकॉर्ड हिट कर दिया सबसे हाई का, 130 डॉलर्स बैरल के हिसाब से इतना बढ़ गया मार्केट ऑयल का। अब देखा दोस्तों, हमने पिछली बार क्या देखा, बीमारी का विषय था, पेंडेमिक पेंडेमिक ये सब तकलीफ हुआ, अब वॉर का तकलीफ। लेकिन दोस्तों ये वॉर के बाद भी एक छोटा तकलीफ बढ़ जाएगा भविष्यकाल में, और वो होगा महंगाई। मैं एक वास्तविकता के साथ आपसे कुछ बातें बता रहा हूँ। अगर ये वॉर ज़्यादा दिन चला तो महंगाई का दर जो है काफ़ी हद तक बढ़ेगा। ये भी एक समस्या का विषय होगा आगे। लेकिन इतना चिंता जो आज चल रहा है वैसा नहीं है भाई, चलो ठीक है, महंगाई को मार्केट उस चीज़ को हैंडल कर सकता है, लेकिन वॉर वाली बात को मार्केट नहीं हैंडल कर पाएंगे, क्योंकि ये ज़्यादा डराना डरावना विषय है मार्केट के लिए। क्योंकि पिछले अगर हम सौ साल पीछे भी जाते हैं और उस समय की बात को भी ध्यान में लेते हैं, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर या उसके बाद सेकेंड वर्ल्ड वॉर, ये सब में मार्केट की हालत बहुत ख़राब रही दोस्तों। अब ये ऐसा नहीं है दोस्तों, मैं तो यही सोचता हूँ कि इस वॉर को जल्द से जल्द निपटाया जाए, किया जाए, वर्ल्ड के सभी कंट्रीज़ एकजुट होकर इसे रोका रोकना चाहिए। बट ये तो मेरी अपनी बात हो गई, बा, तो अलग बात है, लेकिन वास्तविकता यही है दोस्तों कि जहाँ तक ये मार्केट चल चलने वाला है दोस्तों, थोड़ा नेगेटिव जोन में ही ज़्यादातर दिखाई दे रहा है मुझे। हाँ, ऐसा कोई बात हो जाए कि हाँ चलो कल कुछ हो जाए तो वो बात अलग है, लेकिन उसके आसार बहुत कम नज़र आ रहे हैं, क्योंकि भाई हम तो बाय नेचर आशावादी हैं, वो तो अपनी जगह है, लेकिन वास्तविकता भी तो कुछ अलग ही है ना। तो मैं आपसे यही कहूँगा, आप अपने आप को इस समय ये मानकर चलिए कि आपके जो स्टॉक हैं अच्छे हैं, क्वालिटी वाले हैं, लेकिन वो नेगेटिव ऑर्डर में हैं। कल इससे ज़्यादा भी नेगेटिव आप देख सकते हैं दोस्तों। लेकिन यहाँ पर आप अपना मनोबल, अपना साहस को मत खोइए दोस्तों। मेरा आपसे यही कहना है, क्योंकि यही दो चीज़ है जो आपको अगर कायम रखते हैं तो इस मार्केट से आप डट कर मुकाबला कर सकते हैं। इसमें डट डट कर मुकाबला करने का विषय यही है दोस्तों कि हम अपना संयम कायम रखें, अपना धैर्य कायम रखें, मनोबल हमारा ऊंचा रहे, और थोड़ा बहुत जो अगर हमारा बजट है तो उसका कुछ न कुछ भाग छोटा छोटे लेवल पे कुछ न कुछ लेते रहना चाहिए, कुछ न कुछ खरीदी करना चाहिए। यानी छोटा मोटा जो अपना बजट से बजट है, लेकिन उस बजट से एकदम कम संख्या में आपको इन्वेस्ट करना चाहिए इस मार्केट में भी।
क्योंकि मानता हूँ नीचे गिर रहा है भाई, कोई भी शेयर अब 300 का था 250 हो गया, 200 जा रहा है, 180 हो रहा है, लेकिन जब उसमें उछाल आएगा तो वो भी बड़ी गतिशील रूप में ही होगा। तो मेरा आपसे यही कहना है कि जहाँ तक है अपने आप को इस मार्केट में अपने आप को मजबूत रखिए दोस्तों। यहाँ आप कमज़ोर पड़ गए तो सारा का सारा लॉस करके निकलेंगे दोस्तों, और ये काम हमें करना नहीं चाहिए। हमारा कैपिटल डैमेज जरूर हो रहा है, वो नेगेटिव जरूर दिख रहा है, लेकिन उससे ज़्यादा ये ध्यान दीजिए कि भाई अच्छे हमारे स्टॉक तो अच्छे हैं, कंपनी तो अच्छी रूप में काम कर रहा है, सिर्फ यहाँ मार्केट का सेंटीमेंट डाउन चल रहा है दोस्तों, और डिमांड से ज़्यादा सप्लाई काफ़ी हो रहा है। अब जब ज़्यादा सप्लाई होगा तो मार्केट गिरेगा ही गिरेगा। तो कल के लिए दोस्तों मैं एक ही कहूँगा कि मार्केट लगभग डाउन ही दिखाई दे रहा है। हाँ, ये है कि जैसे मैंने अभी कहा कि जैसे Sensex 300 से 500 के आसपास डाउन रहे और कुछ उसमें उसी लेवल पे चलता रहेगा। अभी कल की तारीख में मुझे इसी तरह का बात विषय दिख रहा है दोस्तों, और बस यही कहना है। हाँ, एक बात ज़रूर कहूँगा दोस्तों कि इस समय जो क्वालिटी स्टॉक में हमारा जो एरिया डायमंड स्टॉक में आते हैं वो इस समय मजबूत हैं दोस्तों, और ऐसे डायमंड स्टॉक में अगर हम इन्वेस्ट करते हैं तो उसमें हमारा बात विषय और सब प्लस पॉइंट पर ही रहेगा। डायमंड स्टॉक सर्विस, और ख़ास करके हाँ, एक चलते चलते एक बात ज़रूर कहूँगा दोस्तों, ये लाइफ का सबसे बेस्ट टाइम है पोर्टफोलियो मैनेजमेंट सर्विस और मल्टीबैगर पोर्टफोलियो मैनेजमेंट सर्विस लेना, क्योंकि जो लोग जागरूक हैं वो इसमें अपना उत्साह कायम रखे हैं और कदम भी उठा रहे हैं दोस्तों। जो जागरूक इन्वेस्टर हैं उनके लिए वो जानते हैं कि ये सबसे सही समय है अपना पोर्टफोलियो बनाना या अपना पोर्टफोलियो बनाकर उसमें इन्वेस्ट करना। यदि आप पोर्टफोलियो मैनेजमेंट सर्विस और मल्टीबैगर पोर्टफोलियो मैनेजमेंट सर्विस का प्लान करते हैं तो ये सबसे बेस्ट टाइम है दोस्तों आपके लिए। और यहाँ से ही आपका रेट ऑफ रिटर्न साल भर में आप देखेंगे कि even it can go up to 70-80% annual return यहाँ तक भी जा सकता है। इससे संबंधित दोस्तों जो भी आपको जानकारी चाहिए आप व्हाट्सएप में मैसेज कीजिए, सारी जानकारी आपको प्राप्त हो जाएगी। चलिए फिर मिलते हैं, फिर मिलते हैं।